उत्तर प्रतेश में पहले फेस के चुनाव के लिए प्रचार आज खत्म हो गया आप गुरुवार यानि 10 फरवरी को पश्टमी यूपी में 58 सीटो पर वोट डाले जाएंगे वोटिंग से 48 घंटे पहले आज यूपी की कुरसी के दो बड़े दावेदार यानि बीजेपी और समाजवादी पार्टी दोनों की तरफ से अपने वादों का पिटारा खोला गया दोनों ही पार्टियों ने अपना घोशना पत्र जारी किया और इस घोशना पत्र में लुभाव ने वादों पर मुफ्त का जबरदस तड़का लगा हुआ था पार्टियों के वे इस वादा पत्र में वोटर के लिए वो दस्तावेज है जिसकी कसोटी पर वोटर अपनी पसंद की पार्टी और नेता को चुनता है इसी के आधार पर वो सरकार से सवाल भी पूछ सकता है और इसी दिए जरूरी है पार्टियों को घोशना पत्र का संपूर्ण विशलेशन देखना भी चाहिए और जो इन पार्टियों को वोट करने वाले वोटर्ज है उनको भी देखना चाहिए पिछले चुनाव के बादू का रियालिटी टेस्ट यानि जो उन्होंने अपने-पने मैनिफेस्टों में किया था आज मास्टर स्ट्रोक में प्रमुक्ता से आपके सामने रख रहे हैं लेकिन उससे पहले आप ये पॉलिटिक्स पर रिपॉर्ट देख लीजे समाजवादी पार्टी ने अपना मैनिफेस्टों बनाया है जो सत्वचन और अटूट वादा करके हम लोग जन्ता के बीच में जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में पहले चरण का चुनाव प्रचार बंद होने के कुछ घंटे पहले राजनेतिक दलों के वादों का पिटारा खुला आम तोर पर पार्टी आपना घोशना पत्र चुनाव का पारा चड़ते ही लौँच करती थी लेकिन पिछले कुछ चुनावों से इसे मतदान की तारीखों के आसपास लौँच करने का ट्रेंग शुरू हुआ है यूपी की कुर्सी के दोस्स सबसे बड़े दाविदार समाजवादी पार्टी और बीजेपी ने एक ही दिन अपना घोशना पत्र लौँच किया इसमें हर वर्क के वोटर को लुभाने के लिए कुछ ना कुछ जरूर था जन्ता भार्टी ने अगले पांच वर्स के लिए उत्तर प्रदेश के पचीस करोड नागरिकों के जीवन में परिवर्तन करने के अपने लक्स्य को लेकर के अपना नया लोग कल्यान संकल पत्र जारी किया है सभी किसानों को सिचाई के लिए मुफ्थ बिजली, व्याज मुक्त लोन, बीमा एवं पेंशन की विवस्था की जाएगी सभी BPL परिवारों को प्रतिवर्स दो LPG सिलिंडर मुफ्थ में दिया जाएगा महिलाओं को सरकारी नौक्रियों में 33 फीज़ी आरक्षन, पोलिस समय सभी सरकारी नौक्रियों में परतान किया जाएगा वोटरों के लिए वादों के इस बारिश से UP की राजनीती का पारा भी चड़ा हुआ है UP में बीजेपी संकल पत्र और समाजवादी पार्टी वचन पत्र के जरी अपने वादों का पिटारा खोल चुकी है जबकि कॉंग्रेस की प्रतिग्या कल प्रयंका गांधी जारी करेंगी BSP के परंपरा है कि वो घोशना पत्र जारी नहीं करती है और इस बार भी अपने परंपरा के मताबिक वो घोशना पत्र जारी नहीं करेगी ऐसे में इन राजन्यतिक दलों के वादे और इनके पुराने ट्रैक रिकॉर्ड को देख कर जनता अपना फैसला करती है जिसकी घोशना दस मार्च को होने वाली है उत्तर प्रदेश में इस वक्त दो बड़े प्लेस यानि समाजवादी पार्टी और बीजेपी है चुनाव से पहले ज्यादा तर जो सर्वे आये थे उसमें बीजेपी थोड़ा आगे जरूर है लेकिन समाजवादी पार्टी से उसे टक्कर मिल रही है आज ही दोनों ने अपना-पना मैनिफेस्टो जारी किया और इसलिए जरूरी है कि प्रदेश की बड़ी समस्या उपर इनके वादों को कसोटी पर तॉला जाए इनलेसिस इनके वादों का किया जाए सबसे पहले बिजली की बात बीजेपी ने किसानों को फ्री बिजली का एलान किया है जबकि समाजवादी पार्टी ने 300 यूनिट फ्री बिजली का एलान किया है आप ध्यान रखिएगा इन वादों को शिक्षा की अगर बात करूँ तो बीजेपी 2 करोड चात्रों को टाबलेट दे रही है आखिलेश 12 पास चात्रों को टाबलेट देने का एलान कर रहे है यूवावर के लिए बीजेपी के पिटारे में हर परिवार के लिए एक सदस्सको नौकरी है जबकि समाजवादी पार्टी ने IT सेक्टर में 22 लाख नौकरी का वादा किया है बीजेपी का वादा है कि प्रदेश के सभी सरकारी खाली पदों को भर दिया जाएगा जब आप में समाजवादी पार्टी ने कहा है कि सरकारी नौकरी के सभी 11 लाख पद भर दिये जाएगे बीजेपी ने जरूरत मन्द महिलाओं की पेंशन बढ़ोतरी का एलान किया है आखिलेश ने सरकारी नौकरी में 33 पीसदी महिला आरक्षन की बात कही है बीजेपी ने MSP को मजबूत करने की बात कही है आखिलेश ने किसानों की सभी फसलों पर MSP का वादा कर दिया है बीजेपी ने गन्ना किसानों को 14 दिनों में भुकतान की बात कही समाजवादी पार्टी ने 15 दिनों में स्वास्तक शेत्र के लिए बीजेपी हर जिले में Medical College का वादा कर रही है आखिलेश स्वासबजर तीन गुना करने का वादा कर रही है बीजेपी ने उज्वला योजना में 2 सिलेंडर हर साल मुफ्त की बात कही है समाजवादी पार्टी ने BPL के लिए यही वादा किया है बीजेपी हर व्यक्ति की आयर 2 गुना करने की बात कह रही है अखिलेश पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल करने का नारा दे रहे हैं घोशना पत्र में राजनितिक दल के दावों और वादों में मुफ्त का बहुत भयंकर जबरदस तरका लगा हुआ है लेकिन मुफ्त की जो ये रेवडियां बाटी जा रही है ना उनकी जमीनी सच्चाई बाद में सब के सामने आ जाएगी इन्हें पूरा करने में यूपी का खजाना कैसे खाली हो जाएगा इस बात को आप समझेए यूपी में फ्री की पॉलिटिक्स में सबसे ज्यादा होड बिजली को लेकर लगी है लेकिन यूपी में बिजली की खपत बिजली कम्तियों का घाटा ये कहता है कि फ्री बिजली की पॉलिटिक्स यूपी की सेहत के लिए शायद अच्छी साबित ना हो यूपी में कुल उत्पादन करीब 27,000 मेगवाट का है और पीक डिमांड करीब 30,000 मेगवाट की है ऐसे में यूपी पीक सीजन में कमी जहलता ही है इस वक्त यूपी में करीब 2 करोड 80,000,000 उप भोगता है और बिजली कम्तनियों का घाटा करीब 11,000 करोड का है फ्री के बादों में किसानों को फ्री बिजली का भी बादा जोर शोर से किया जा रहा है अगर यूपी में किसानों के बिजली खर्च की बात करें तो यूपी सरकार पहले ही दबाव में नजर आती है यूपी में फिलाल किसानों को करीब 11,000 करोर की बिजली सबसिडी पहले से ही दी जा रही है अब अगर फ्री बिजली दी गई तो करीब 3,000 करोर का अतरिक्त भार पड़ेगा इस से सिर्फ किसानों को बिजली के लिए यूपी के खजाने का भार 14-15,000 करोर का हो जाएगा फ्री बिजली के साथ ही फ्री सिलेंडर बाटने की भी होड लग गई है ये भी खजाने के लिए कम भारी नहीं पढ़ने वाला यूपी में फिलाल फ्री सिलेंडर के लाभारतियों की कुल संख्या लगभग एक करोड एक सट लाक है अगर इन्हें हर साल दो सिलेंडर मुफ्त दिये जाए तो कुल खर्चाएगा दो हजार नौसो करोड रुपए का चुनावी बादों के मताबिक ये ओजनाए उस प्रदेश में लागू की जाएंगी जहां की आर्थिक हालत बहुत अच्छी नहीं है यूपी पर कुल खर्ज 6,53,000 करोड रुपए का है और वित्य घाटा 90,000 करोड का है यूपी पर बाजार से खर्ज 1,85,000 करोड का है और इस तरह प्रती व्यक्ती खर्च 28,405 उपए होता है साफ है मुफ्त की घोशनाएं खजाने पर भारी पड़ती है लेकिन कुरसी के लिए नेता तरह तरह की घोशनाएं कर देते हैं लेकिन पूरी तरह से जमीन पर वो शायद ही उतर पाती है और इसलिए अब अखिलेश के 2012 के उन वादो का टेस्क करना है जिसके दम पर उन्होंने सरकार बनाई आपके सामने वो सारे वादे और उसकी असलियत सामने रखूंगी सबसे बड़ा वादा किसानों का कर्ज माफ करने का था कर्ज माफी तो हुई लेकिन शर्तों के साथ अखिलेश ने 2012 में वादा किया था कि किसान की दुरगटना में मृत्यों पर परिवार को पांच लाक रुपे दिये जाएंगे ये स्कीम लॉंच हुई उन्होंने बुनकरों और किसानों को फ्री बिजली का एलान किया था बुनकरों को तो फ्री बिजली दे दी गई लेकिन किसानों से जो वादा किया वो देखिया आप पूरा नहीं हो पाया गाउं में 20 घंटे बिजली सप्लाई का वादा था लेकिन आप देखिए 2013 में क्या हुआ, मुजफर नगर के जबरदस दंगे हुए, बारवी पास चात्रों को लापटॉप का वादा किया था, उन्होंने लापटॉप बाटे भी गए, लेकिन दसवी पास चात्रों को टाबलेट का वादा किया था, वो देखिए आप पूरा न चोटे किसानों का कर्ज माफ करने का एलान किया था, ये देखिए ये वादो का रियालिटी टेस्ट है, 2017 में चोटे किसानों का कर्ज माफ करने की बात की थी, एक लाग तक का फसल कर्ज जो है, वो ही माफ हो पाया है, 2017 में क्या वादा किया था, कि 14 दिनों में गन्ने का ही हो पाई है वादे के मुताबिक भू माफियाओं पर एक्शन के लिए टास्क फॉर्स का गठन किया गया और 67,000 एकर जमीन कब्जा मुक्त भी करवाई गई यह वादा हुआ 2017 में बीजेपी ने कॉलेज के क्या है 13 फीसद लोगों के घर तक ही नल से जल पहुंच पाया है चुनाव में देखिए आंटी रोमियो दस्ता बनाने का वादा किया गया था दस्ते का गठन हुआ यह बात सही है और 14,454 लोगों को गिरफतार भी किया गया है चुनावी वादों में 25 सबसे बड़ी मुसीबत बन जाता और इसी लिए वादे होते हैं लेकिन पूरे नहीं होते हैं ABP News आप को रखे आगे